सभी दर्शकों का एक बार पुनः स्वागत एवं सभी को मेरा नमस्कार। कुमार संभव के प्रथम सर्ग के पद्य संख्या 22 पर हम चर्चा कर रहे थे और उसी संदर्भ में मैं आपके सामने ये बता रही थी कि कालिदास ने उपमा अलंकार का यहाँ इस पद्य में बहुत ही सुंदर प्रयोग किया है। हम सब जानते हैं कि कालिदास के विषय में उपमा कालिदास से ये उक्ति प्रसिद्ध है और उसके कारण भी यही है कि जो उनकी उपमाएँ होती हैं वो बहुत ही सटीक और एकदम से जो है अर्थ की गहराइयों तक पहुँच जाती हैं। तो यहाँ पर भी जो उपमा की गई है, जो तुलना की गई है, उसके विषय में थोड़ा सा हम विस्तार से बात करेंगे कि कालिदास ने यहाँ नीति के विषय में कहा और नीति की तुलना उन्होंने करी है मेना से। तो जिस तरह से मेना नीति अगर उसको हम अच्छी तरह से परीक्षित करके मतलब निर्दोष रही, दोष रहित करके, अर्थात उसमें किसी प्रकार का दोष नहीं होना चाहिए, स्वार्थ नहीं होना चाहिए, किसी में हिंसा नहीं होनी चाहिए, किसी का नुकसान नहीं अगर हम करते, और ऐसा करते हुए अगर हम नीति के द्वारा, नीति का प्रयोग करके अपने उत्साह को जो है उस नीति का प्रयोग करते हुए अपने उत्साह गुण से काम लेते हैं, कोई भी कार्य आरंभ करते हैं, तो वो कार्य हमेशा ही हमें सफलता प्रदान करता है। यहाँ बहुत ही आवश्यक है कि सम्यक प्रयोगात अपरीक्षतायाम का जो है यहाँ विशेषण नीति के लिए बहुत आवश्यक है। देखिए, नीति का अर्थ होता है कार्य, जो कार्य को करना, राज्य संचालन की विधि हो गया, या किसी भी बड़े काम को यदि हम करते हैं, कोई योजना बनाते हैं, तो उसको हम किस तरह से पूरा करेंगे, वो नीति के अंतर्गत आता है। तो नीति अगर उसमें साफ नियत होगी व्यक्ति की, जो उस नीति में उसके अंदर काम करने वाले, उस योजना के साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, यदि वो दोष रहित, उनमें से यदि कोई एक भी दोष रहित हो जाता है, तो वो नीति कभी सफल हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो व्यक्ति जो भी प्रयत्न करेगा, जो भी उत्साह जो दिखाएगा, देखिए कोई भी कार्य उत्साह के बिना नहीं होगा। हम जितनी मर्जी योजनाएँ बना लें, योजनाएँ बनाने के बाद जो काम होता है वो उत्साह शक्ति के द्वारा ही होता है। अन्यथा जिस व्यक्ति में उत्साह नहीं होता, उसकी नीतियां, उसके योजना सब धरी की धरी रह जाती हैं। यदि हम ये देखें कि हम भी अपने जीवन में बहुत बार नव वर्ष के समय भी हम कई योजनाएँ बनाते हैं कि इस वर्ष हम ये ये कार्य करेंगे, या जो बालक बालिकाएँ हैं जो विद्यालयों में जाते हैं, वो भी हर वर्ष ये योजना बनाते हैं कि हम अपना टाइम टेबल भी, समय सारणी भी बनाते हैं कि इस तरह से हम काम करेंगे। परंतु वो बना देने भर से तो काम नहीं चलता है। तो उसमें एक तो वो उसका प्रयोग सही होना चाहिए और फिर वो नीति जो है वो निर्दोष नीति होनी चाहिए। उसमें ये नहीं है कि हम उत्साह दिखाएँगे, लेकिन वो उत्साह वैसा कैसा होगा जिसमें कि दूसरे बच्चों को उनसे कॉपी कर लिया या बुरे जो उपायों के द्वारा उस नीति का प्रयोग किया, लेकिन ऐसा नहीं है। निर्दुष्ट नीति होनी चाहिए और उस नीति की सफलता तभी होगी, जो हमारी योजनाएँ हैं उनकी सफलता तभी होगी जब उत्साह गुण होगा, और उत्साह गुण का प्रयोग तभी सही हो पाएगा जबकि वो उत्साह गुण हम निर्दोष जो है, जो निर्दोष होगा। नीति हमारी हमारी योजना किसी को दुख देने के लिए नहीं होगी, दूसरों के सबके उपकार के लिए और अपने उपकार के लिए होगी। तब हम यदि उत्साह गुण का प्रयोग करके और उस नीति के द्वारा कार्य करते हैं तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि वो मनुष्य को संपत्ति संपत्ति किसी प्रकार, संपत्ति का यहाँ हम अर्थ सफलता भी आ, हो सकता है, क्योंकि केवल मात्र धन ही तो मनुष्य का प्रयोजन नहीं होता। नीति योजना तो किसी भी कार्य की सिद्धि को लेकर बनाई जा सकती है और उस योजना की सफलता जो है वो उस योजना के प्रति अगर उत्साह गुण होगा तभी वो पूरी होगी, अन्यथा वो योजना वहीं की वहीं रह जाएगी। अब इस पद्य में जो प्रथम जो पंक्ति है उसकी वाक्य रचना के ऊपर भी हम थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। तो अगर हम इस पंक्ति को देखें, सा उदपाति भूधराणाम अधिपेन, तो यहाँ बाकी मैं नहीं कर रही हूँ, बाकी तो बाद में जुड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे वाच्य की बात हम करते हैं कि ये वाक्य जो है ये किस वाच्य में है। तो ये कर, कर्म वाच्य का वाक्य है, अर्थात इसका अर्थ क्या है कि भूधरा नाम अधिप ने उसको उत्पन्न किया, भव्या उस भव्य उस सच्चरित्रा पार्वती गौरी को उत्पन्न किया, ये मुख्य वाक्य है। तो और ये कर्म वाच्य में है, और कर्म वाच्य में हम सब जानते हैं कि जो कर्ता होता है वो उसको तृतीया विभक्ति में प्रयोग किया जाता है और जो कर्म होता है उसको प्रथमा में। तो यहाँ पे कर्ता कौन है? भूधराणाम अधिपेन, तो भूधरों का जो राजा है वो करता है। और किसको उत्पन्न किया? सा यहाँ पे कर्म है, और वो है पार्वती ताम। और उदपादि ये जो है ये क्रियापद है और ये कर्मवाच्य का वाक्य है, इसलिए यहाँ पे कर्ता में प्रथमा अधिपेन में और कर्म में जो है कर्ता में तृतीया और सा कर्म में प्रथमा और जो उदपादि जो है ये उत्पन्न किया, ये किसके लिए आया है? यहाँ पे इसका भूधराणाम अधिपेन के साथ इसका, क्योंकि इसके रूप चलेंगे, इसके अनुसार चलेंगे, क्योंकि क्रिया यहाँ पे जो है कर्म के अनुसार कर्ता जो बन गया है अब तृतीया विभक्त्यांत, वो उसके अनुसार चलेगी। तो यहाँ पे अब अगर मैं इस वाक्य को कर्तृवाच्य में आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूँ Sanskrit में, तो ये ध्यान रखिएगा कि ये अणिजंत है, उदपादि उत्पन्न किया। देखिए अणिजंत होता है उत्पन्न हुआ और उत्पन्न हुई, और उत्पन्न किया जो है वो क्या है आपका णिजंत रूप है, प्रेरणा अर्थ में है ना। तो अब हम इसका णिजंत ही बनाएँगे, तो मैंने कहा कर्ता कौन है? भूधराणाम अधिप। तो पर्वतों के राजा ने उसको उत्पन्न किया, ये कर्तृवाच्य में होगा, और भूधरों के राजा के द्वारा वह उत्पन्न की गई, तो ये कर्मवाच्य में है। तो इस कर्मवाच्य को जब मैं Sanskrit के ही वाक्य के द्वारा कर्म कर्तृवाच्य में बदलती हूँ तो आपके पास आता है भूधराणाम अधिपः। तो सा कर्म है, अब इसको कर्तृवाच्य में जब बोलेंगे तो कर्म को द्वितीय विभक्ति में प्रयोग करेंगे, तो भूधराणाम अधिपः ताम, और भव्या भी इसी के लिए सा के लिए है, ताम भव्याम। अब बहुत ही ध्यान देने योग्य है कि जो उदपादि है ये कर्म के अनुसार था इस वाक्य में। कर्म को जब हमने प्रथमा में लिया तो उदपादि भी सा के अनुसार ही हमारा रूप बना। लेकिन जब हम इसको कर्मवाच्य में जब वाक्य को बदलते होते हैं तो क्रिया में एक तो यक प्रत्यय का प्रयोग होता है, कर्मवाच्य में आत्मनेपद का प्रयोग होता है। अब यक जहाँ होता है वहीं, लेकिन जहाँ नहीं होता वहाँ नहीं होता, लेकिन मुख्य रूप से कर्मवाच्य में आत्मनेपद का प्रयोग होता है। और ये क्योंकि णिजंत है तो आत्मनेपद में जब हम उपसर्ग पूर्वक पद धातु का प्रयोग करते हैं और लुंग लकार का ये रूप है, तो लुंग लकार में यहाँ पर उदपादि ये आत्मनेपद का रूप हमारे सामने बनता है णिच प्रत्यय लगाने के बाद। लेकिन अब हम इसको जब कर्तृवाच्य में प्रयोग करेंगे तो यहाँ पर अब कर्ता के अनुसार क्रिया होगी कि भूधराणाम अधिपः ताम उदपादित। तो यहाँ उदपादि जो है इसकी जगह हम अब भूधराणाम अधिपा के साथ जोड़ते हुए उन्होंने उत्पन्न किया, तो उद अपादित, अपादित यहाँ पे लुंग लकार का रूप है, अणिजंत रूप है। तो इस प्रकार से जब हम वाच्य परिवर्तन की बात आती है तो इस तरह से हम यदि वाक्य कर्म वाच्य का होता है तो उसको इस तरह से हम कर्तृवाच्य में प्रयुक्त करते हैं। अब देखिए इसमें समाधि मत्याम उदपादि, इसको हम विच्छेद करेंगे। तो उदपादि, जैसा कि मैंने आपको बताया, उत और पद धातु है, उत पूर्वक पद धातु है और कर्म कर्मवाच्य में इसका प्रयोग है और आत्मनेपद लुंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन है और ये णिजंत रूप है। और उसके बाद है उत्पत्तिश्चत्र नित्याय देव कार्यार्थम। तो यहाँ पे अब एक प्रश्न उठता है कि पार्वती को उत्पत्ति होना ये एक बहुत ही जो है बनती नहीं है बात कि वो तो देवता भगवान है, ईश्वर है, नित्य है, उनका जन्म लेना, उनकी उत्पत्ति कहाँ होती है? वो तो नित्य है, ना उनका विनाश होता है ना उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पे इससे संबंधित देवी महात्म्य में भी बोला गया, बताया गया है, तो वो मैं आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ। एक तो क्या कि उत्पत्ति यहाँ पे क्यों कहा? उत्पन्न तो वो होता है जिसका नाश होता है, जो जो विनाश ही नहीं होता उसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है? तो नित्य की उत्पत्ति नहीं होती है, लेकिन यहाँ का उत्पत्तिश्चात्र नित्याया देव कार्यार्थम, अर्थात देव कार्य के लिए उनको यहाँ पे नित्य होने पर भी ये कहा कि उनकी उत्पत्ति हुई है। आगे देवी महात्म्य भी कहा, देवानाम कार्य सिद्ध्यर्थम आविर्भवति सा यदा उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते। जो देवी है शक्ति, वो यद्यपि नित्य है आ, लेकिन उसका तो कोई जन्म भी नहीं होता, विनाश भी नहीं होता, लेकिन फिर भी जब वो देवताओं के कार्य सिद्धि के लिए संसार में प्रकट होती हैं, लोक में प्रकट होती हैं, तब कहते हैं कि उनकी उत्पत्ति हुई है। वास्तव में ये उत्पत्ति जो है वो नित्य होने के कारण उनकी उत्पत्ति की बात तो आती ही नहीं है। अब अब नीति के संबंध में जैसा कि मैंने आपको बताया कि नीति राज्य संचालन विधि है, लेकिन राज्य संचालन क्या किसी भी जो है मनुष्य को यदि कोई बड़ा काम करना है और वो किस तरह से उसको किया जाए, जो योजना इत्यादि है, वो भी नीति ही कहलाती है। हालाँकि एक गृहस्थ व्यक्ति के लिए गृहस्थ जीवन, गृहस्थी कैसे चलाते हैं, वो भी नीति के अंतर्गत ही आती है। तो अब अब यदि हम राजाओं के संबंध में नीति की बात करें तो राजा इसमें नीति चलाने के लिए क्या चाहिए राज्य संचालन के लिए, तो तीन प्रकार की शक्तियों की आवश्यकता होती है। शक्तयस्तिस्रः प्रभावोत्साह मंत्रजा। तो एक तो प्रभाव शक्ति होती है, एक उत्साह शक्ति होती है और एक मंत्र शक्ति होती है। तो थोड़ा सा हम इसको भी प्रभाव शक्ति क्या होती है, उत्साह शक्ति, मंत्र शक्ति क्या होती है, जिनसे नीति का प्रयोग करने पर मनुष्य को सफलता मिलती है या एक राजा को सफलता मिलती है। तो यहाँ पे एक तो राजाओं में प्रभाव होना बहुत अनिवार्य है, प्रभाव शक्ति, क्योंकि यदि उस राजा का प्रभाव ही नहीं होगा तो जो कुछ भी वो कार्य जो है वो योजना बनाएँगे तो कोई अगर उनकी बात ही नहीं उन, आ, सुनेगा तो वो कार्य आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो सबसे पहले तो उसका प्रभाव शक्ति उसके अंदर होनी चाहिए कि वो कोई बात कहे तो सभी उसकी बात को तुरंत मानकर कार्य करें। दूसरी शक्ति बहुत आवश्यक है राजा में, उत्साह शक्ति, क्योंकि स्वयं यदि राजा उत्साहित नहीं होगा तो दूसरे व्यक्ति भी कोई भी कार्य नहीं कर पाएँगे। जहाँ का राजा उत्साही नहीं है वहाँ प्रजा भी उत्साही नहीं होती है, उनके मंत्रीगण भी उत्साह नहीं दिखाते हैं। तो इसलिए उस राजा में किसी भी योजना की सफलता के लिए उत्साह शक्ति होना अनिवार्य है। और तीसरी शक्ति जो बहुत आवश्यक है, मंत्र शक्ति। मंत्र शक्ति अर्थात मंत्रणा करना। राजा को समय समय पर अपने मंत्रियों इत्यादि से मंत्रणा करनी है, उस पर विचार विमर्श करना बहुत ही अनिवार्य है, जो भी योजना राजा बनाता है। तो अब इन तीन शक्तियों का प्रयोग करके यदि राजा नीति का प्रयोग करता है, नीति प्रयोग करके कोई भी योजना बनाता है और कार्य करता है उस पर, तो संपत्ति संपत्ति अवश्य ही प्राप्त होती है। तो यहाँ पर देखिए उत्साह शक्ति क्या होती है फिर, विक्रम बलम उत्साह शक्ति। मतलब उत्साह शक्ति क्या है, पराक्रम होना चाहिए, उसमें बल होना चाहिए, तभी उत्साह शक्ति जो है होती है। और तभी व्यक्ति, अब एक बीमार व्यक्ति जिसके अंदर कोई ताकत नहीं है, वो थोड़ी देर भी खड़ा नहीं हो सकता है, बाहर जाके बात नहीं कर सकता है, जल्दी थक जाता है, तो वो व्यक्ति किस प्रकार से किसी भी नीति को करने में सफल होगा। तो ये उत्साह शक्ति का होना अनिवार्य है। आगे भी कहा, उत्साहो मंत्र मूलम स्यादिति नीति विधाम मतम। नीतिविद जो है वो यही मानते हैं कि उत्साह शक्ति जो है वो मंत्र मूल है, क्योंकि मूल मंत्र है, क्योंकि अगर उत्साह शक्ति नहीं होगी तो प्रभाव नहीं होगा, और प्रभाव नहीं होगा तो फिर उसके बाद राजा किसी से जो है उस विषय पर बातचीत भी करने में समर्थ नहीं होगा। तो इस पद्य के माध्यम से हमें राजनीति और पौराणिक दोनों ही वृत्तांतों का जो है वो ज्ञान कालिदास ने हमें दिया है। अब भव्या जो है यहाँ इस पद के संबंध में हमें व्याकरण संबंधी टिप्पणी देखना बहुत अनिवार्य है, क्योंकि यहाँ पर भव्या जो है भूधातु से यत प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, और हम जानते हैं कि जो यत प्रत्यय है ये कर्म में प्रयुक्त होता है।
तयोरेव कृत्यक्त कलर्था। ये यत प्रत्यय कृत्य प्रत्यय में आता है और कृत्य प्रत्यय भाव और कर्म में प्रयुक्त होते हैं, कर्म वाच्य में। हाँ तो यहाँ पे ये कर्म में नहीं, ये कर्ता के लिए प्रयुक्त हुआ है। भव्या सा, ये सा के लिए प्रयुक्त हुआ है कि वो भव्या। तो यहाँ पे कर्तरी कृत होना चाहिए, कर्तरी में प्रयोग है तो क्यों है? जबकि यद प्रत्यय का प्रयोग कर्ता कर्ता में नहीं होता है, कर्ता के लिए नहीं होता है। तो इसमें हमारे पास एक सूत्र है आचार्य पाणिनि का, भव्य ज्ञेय प्रवचनीयोपस्थानीय जन्याप्लाव्यापात्या वा। तो यहाँ पे इस सूत्र से यहाँ पर ये जो भव्य है, इसका निपातन हुआ है कर्ता में, यद प्रत्ययांत। तो इसलिए भव्या का अर्थ है वो अच्छे चरित्र वाली या कल्याणकारिणी, ना कि कल्याण करने योग्य। यदि हम यद प्रत्यय लगाते हैं तो फिर हमारा अगर ये सूत्र नहीं होता तो ये कर्ता अर्थ में प्रयुक्त नहीं हो सकता है। उसके बाद जो अगला पद है वो है सम्यक प्रयोगाद अपरीक्षतायाम। तो यहाँ पे भी कई जो है पद मिलकर एक पद बना हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपरीक्षता का क्या अर्थ, क्या विग्रह होगा? तो यहाँ अपरीक्षतायाम तो पहले परीक्षता होगा। परीक्षत मीन्स परितः क्षता, जो सब और से दोष युक्त हो। तो यहाँ पे परितः क्षता, परीक्षता और फिर न परीक्षता, नए समास है, जो दोष से दोष युक्त ना हो। तो न परीक्षता यहाँ नए समास है और अपरीक्षता याम सप्तमी भक्ति एक वचन में प्रयोग है। उसके बाद देखिए उत्साह गुण। तो उत्साह गुण यहाँ पे उत्साह से गुण होगा। उत्साह का जो गुण है, उत्साह गुण षष्ठी तत्पुरुष समास है और शब्द क्या है? उत्साह गुणेन। तो उत्साह गुणेन तृतीय भक्ति एक वचन में इसका प्रयोग है। तो जो पूरा पद है वो है नीताविव उत्साह गुणेन। तो यहाँ जब हम इसको नीताओं नीति के साथ जोड़ेंगे तो नीताविव तो नीतौ इव होगा और नीतौ इव यहाँ पे समास है। इवेन समासो विभक्त्यलोपश्च, नीतौ और इव में ये नीतौ सप्तमी अंत है और उसके बाद इव के साथ समास हुआ है और समास करते हैं तो विभक्ति का लोप करते हैं हम। नीतौ में जो सप्तमी विभक्ति है उसका लोप होना चाहिए। तो नीति और नी नी का लोप नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पे सूत्र में कहा कि इवेन समासो विभक्त्य लोपश्च तो इव से जब समास होता है तो विभक्ति का लोप नहीं होता तो इसलिए नीतौ ही रहेगा।
और नीतऊ और इव, और जब हम औ और ई में संधि करते हैं तो अयादि संधि होती है और आव होके औ के स्थान पर नीताविव बनता है। ऐसे ही कालिदास ने रघुवंश के महाकाव्य के प्रथम सर्ग के प्रथम पद्य में भी वागर्थाविव का प्रयोग किया है। वहाँ पर भी वागर्थ और इव में समास करने के बाद विभक्ति का लोप नहीं हुआ है। ऐसा ही प्रयोग यहाँ पर भी है। तो नीताविव बन गया नीताविव और उत्साह गुणेन, ये अलग है। तो इस प्रकार से नीताविव उत्साह गुणेन ये हमारा ये रूप सिद्ध होता है। अब हम अगले पद्य की ओर आते हैं। जब हमने ये पढ़ा है कि पार्वती ने हिमालय के घर में मेनका के गर्भ से जन्म लिया है तो जब कोई भी नया जो है बालक उत्पन्न होता है तो घर में किस प्रकार से खुशियाँ होती हैं, खुशियों का वातावरण होता है, ये पार्वती के उत्पत्ति होने पर भी इसी प्रकार से जो है परिवार के अंदर खुशियाँ थी। न केवल परिवार में, क्योंकि वो तो स्वयं देवी का रूप थी, स्वयं सती के रूप, सती ने गौरी के रूप में जन्म लिया, आदिशक्ति ने जन्म लिया है तो वो किस प्रकार से सब तरफ़ प्रसन्नता और सुख था, उसका वर्णन यहाँ इस पद्य के माध्यम से किया गया। प्रसन्न दिक्पांशु विविक्त वातम, शंख स्वनानंतर पुष्पवृष्टि शरीरीणाम स्थावर जंगमानाम सुखाय तज्जन्मदिनम बभूव। तो उनका जन्मदिन, अर्थात जिस दिन उन्होंने जन्म लिया, उसके विषय में बताया है कि प्रसन्न दिक प्रसन्न दिक, ये अलग अलग है। पहला है प्रसन्न दिक, मीन्स जिसमें दिशाएँ प्रसन्न थी, बहुत खुश थी, प्रसन्न। यहाँ पे प्रसन्न दिशाओं की प्रसन्नता किससे पता चलती है कि सारी दिशाएँ जो है एकदम स्वच्छ आकाश हो, सब तरफ़ किसी तरह से भी बादल इत्यादि ना हो, तो उसे हम कहते हैं प्रसन्न दिक, अर्थात खिली हुई दिशाएँ। उसके बाद है पांशु विविक्त वातम। पांशु तो रेत तो रेत से रहित वायु से वायु वाला, ठीक है। शंख स्वनानंतर पुष्प वृष्टि, अर्थात शंख की ध्वनि के बाद फूलों की वर्षा से युक्त तद जन्मदिनम। ये जन्मदिन के विषय में कहा गया कि उनका जन्मदिन कैसा था, तो उसमें कहा एक तो जन्मदिन उस दिन वायु जो दिशाएँ हैं वो प्रसन्न थी, तो प्रसन्न दिशाओं से युक्त, स्वच्छ दिशाओं से युक्त और फिर रेत से रहित वायु वाला और शंख स्वनानंतर पुष्प वृष्टि, शंख की ध्वनि के अनंतर फूलों की वर्षा से युक्त तद जन्मदिन, उनका जन्मदिन। किनका जन्मदिन? पार्वती का वो जन जन्मदिन जिस दिन उन्होंने वहाँ अवतार ग्रहण किया था। आ, तो उसके बाद क्या हुआ? वह जन्मदिन शरीरी नाम शरीरी नाम स्थावर जंगमा नाम मतलब शरीर में प्राणी जिनके कोई आकृति होती है कोई रूप होता है तो स्थावर और जंगम दोनों प्रकार की आकृति वालों के लिए सुखाए बभूव सुख देने वाला हो गया। जब जैसे ही सती ने जन्म लिया हिमालय के घर में तो देखिए सब और का वातावरण किस प्रकार से हो गया। सारी दिशाएँ स्वच्छ और रेत हवा में किसी प्रकार से भी रेत के कण नहीं थे, अर्थात आंधी इत्यादि का कहीं पर कोई नामो निशान नहीं था और शंख ध्वनियाँ होने लग गई और बाद में पुष्पों की वर्षा होने लगी। और इतना ही नहीं, वो जो उनका जन्म था, स्थावर स्थावर मीन्स होता है जो जड़ हैं, वृक्ष इत्यादि हैं, उनके लिए और जंगम जो गतिशील हैं, अर्थात जो शरीरधारी प्राणी हैं, उनके लिए सुखाए, सुख प्रद हो गया। अर्थात सभी उनके जन्म से बहुत अधिक सुखी और प्रसन्न हो गए। अब स्थावर का सुख, सुखी होना किससे सूचित होता है? अर्थात वृक्षों पर भी उनके जो हवा चल रही थी, सुंदर पांशु रहित हवा, उससे उनकी भी जो शाखाएँ हैं वो इस प्रकार से हिल रही थी कि मानो वो खिली हुई शाखाएँ अपने उन प्रसन्नता को प्रकट कर रही हैं, सुख को प्रकट कर रही हैं। तो इस प्रकार से इस पद्य में कालिदास ने पार्वती के जन्म का वर्णन किया है कि पार्वती ने देवी के रूप में हिमालय के घर में जन्म लिया। अगर मैं बात करूँ शिव पुराण में तो शिव पुराण में भी इसी तरह कहा कि उनके जन्म के समय किस प्रकार था। दिशा प्रसेदु, दिशाएँ प्रसन्न थी, कालिदास ने जो लिया वो ऐसा ही वर्णन है। पवना सुखम ववौ, जो वायु है वो सुखपूर्वक बहने लगी। शंखान निदग्ध मुर गगने चरास्तथा तो देखिए शंख की ध्वनि हो गई और आकाश में गगनचर भी बहुत प्रसन्न थे मतलब जो पशु पक्षी थे पक्षी थे जो आकाश में। पपात मौलव कुसुमांजलि तदा बभूव तद जन्मदिनम सुखप्रदम। और फिर सबने कुसुमांजलि अर्थात प्रणाम किया और साथ में उसका जन्मदिन सबके लिए सुखकारी हुआ। तो इस प्रकार से इस पद्य में पार्वती के जन्म के अवसर पर जो सुखद वातावरण है उसका वर्णन है। इससे संबंधित कुछ और बातें भी मैं आपके साथ अगले व्याख्यान में करूँगी। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरा नमस्कार।